हेल इंडिया स्टूडेंट्स, होप यौल आर हैपी एंड सेफ एट हों, तो बच्चों आज हम स्कूल की सेफटी के बारे में जानेंगे, तो अब मैं हम आपको बताएंगे कि हमें स्कूल में सेफ रहने के लिए कौन-कौन से चीज़े नहीं करने चाहिए, So, open the little explorer book, page number 53. So, students, the first thing which we should not do in the school, that is, do not run in the classroom. हमें classroom में इधर उधर रनिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि classroom में furniture होता है. Running करते वक्त, आप furniture में अड़कर गिर सकते हो और आपको चोट लग सकती है. Next, do not run up and down the stairs. बच्चों, आपको सीडियों पर भाग कर चड़ना या उतरना नहीं चाहिए. इससे भी आप गिर सकते हो और आपको चोट लग सकती है. And, do not play with ID card. आपको अपने ID card के साथ खेलना नहीं चाहिए. और उसको अपने mouth में भी नहीं डालना चाहिए. क्योंकि आपके ID card पर बहुत सारे germs होते हैं. और अगर इसको आप अपने mouth में डालोगे, तो ये germs भी आपके mouth में चले जाएंगे. And, do not poke pencils. बच्चों, आपको pencils को अपने friend को पोक नहीं करना चाहिए. Means, चुबोना नहीं चाहिए. As, it is sharp from the tip. So, you may hurt your friends. Pencils tip से sharp होती हैं. तो आपके friends को इससे चोट लग सकती है. Next is, do not push anyone. आपको अपने किसी भी friend को पोश नहीं करना चाहिए. Means, धक्का नहीं देना चाहिए. It is a bad habit and your friends may get hurt. ये अच्छी आदत नहीं है और इससे भी आपके friend को चोट लग सकती है. Next is, do not put things in the mouth. बच्चों, आपको किसी भी चीज को जैसे की pencil, teaching aids, अपने माउथ में नहीं डालना चाहिए. Same as your ID card. I hope now you all have understood about the safety at school and classroom. और आप सभी को इन rules को follow भी करना है. Take care and bye-bye.